रवलक도ूर्ट यह वाला किसो लेक्टर में हम देखने गते की वाले ATM to सरवारे में आगे compatible क की लेक्टर में बनाया था विड़ा वे ले अथ वाले वब यह वालए पाल अगे छया वर में यहka फाइल यहा जो इनालों फाल वपन तो कहा था किस तरह से लिया था उसकी जो हमने CSS थी वह किस तरह से लगाई थी वह आपने कंप्लेटली देखी आपको यहां तक कंप्लेटली पता चल गया होगा तो आज के लेक्चर के अंदर क्या देखना हो तो उससे पहले हम लास्ट वाला हमारा आउटफुट डिख लेते किसी साफ से लिए तो हमने यह जो हमारी वेबसाइट थी लास्ट रेट की यह हमारा मेनू था यह अमारी एडर थी उसके बाद एक दूसरा आर्टिकल यह वाला हमारा मेनू प्रिये तो अब हमें क्या करना है तो हमें जो भी वेबड़ बना हो उसस चाब से या और में अपने लेता हो यह वाली सब्सक्राइब हमें बना रहे हैं अभी तक तो उस्साब से हमें का कोंटेक वाला पेज बनाना पड़ा इसलिए सबसे पहले तो मुझे अलग से जो हमारा दियू टेक लिया था वह सेंटर टेक के अंदर अलग से उसरा तो यहां पर दोपिरग्राफ टेग यहांप आप जैसे क्लिक करोगे तो आप अपना टेक्स इंपूट कर पा रहे हो तो क्म्प्लेटली है इसको बोलते हैं इंपूट टेग्स क्या मोरते हैं आपको किसी भी तरीकर डेटा इंपूर्ट करना है तो इसके लिए आपको इंपूर्ट रहे गहारा यहां पे उसने अपना कस्टम इंपूर्ट बना यह मतलब कि आप जब भी उसा पे क्लिक करोगे तो वहां पे आपको चारे यहां पर उसने एक सेंड का लिया है कि यहां तक हमारी वेबसाइट आजके लेक्टर में हमने यहीं क्रियेट करना है कि exactly हम यह हमारा सकते हम उसाप से वह हमें देखना है तो आई है हमारे लेक्षर हमारे कोडिंग की तरफ बढ़ते हैं यहां पर वेबसाइड है कि यहां से मैं अपना कोडिक ओपन कर लेता हूं तो यहां तक हम नेखिए अभी मुझे क्या चाहिए कि मुझे कोंटेक लेना है तो यहाँ पर मैं क्या रहा है तो यहां पर मैं क्या लेता हूं तो मैं इसके इंदर मुझे क्या करना पड़ेगा यहां तक क्यानाथ कि हमारा sympathy वह वह मेनने वाला डिव टेक थाा, quirky अधि को खतम हो जाने के बात यहां दूसरा मैंने के यहां डिव टेक ले लिया है यहां पर मैं इसको स्यो करता हूं या फिर मैं क्या ग्लता हूं इस डिव टेक को यहां पर HR जैसे ही complete हो उसके नीचे रख देता हूँ क्योंकि यह जो हमारी टायल की उसको पहले से हमने यहां पर विर्ट देकर रख लिए जब भी हम विर्ट नहीं देंगे तो फुल साजने लगे इसलिए मैंने क्या किया हमारा जो ड्यूटेग है वह हमें में ड्यूटेग जो है वह थोड़ी सी ज्यादा लग रही है और उसका जो फॉंट फैमेली है वह भी बोल्ट आ रहा है तो मुझे क्या करना पड़ेगा अभी उसकी जो डिफॉर्ट फैमेली वह मुझे हटानी पड़ेगी तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ यहां पर मैं एक ड्यूटेप प्रेखस लिए कंपलीटल अभी मुझे ॉर्यूमि ग्राषि तो यहां पर आपकी जो फॉंट कीड्य ठीक ल On मेरा जो आउर्पूट मेरा बड़ी आसा दीख रहा है मुझे एक दम बढ़ी आसी बड़ी आसी बट अब अभी मुझे क्या चाहिए इसके अंदर थोड़ी सी पिक्सिमम मैं लें तो पिक्सलेंगे जैसे कि आगे के नदर हमें तु पिक्सले तो यहां पर भी डूपिक्सलेंगे वह बढ़ी आछी रहेगी अभी आप देख सकते हो मेरी जो website है या मेरा जो वेब लेड़ाओट है उसके अंदर जो contact है वह एकदम बढ़ी आसा यहां पर दिख रहा है आप देख सकते हो अच्छी तरीके से आपको यहां पर से बॉटम साइड के अंदर कॉंटेक्ट भी अभी मुझे करना होगा इसको मुझे लेटेंड साइड लेंगे यह तो सेंटर के अंदर आ तो मुझे कि अंदर प्रूपर जो यादर के मुझे तो इसलिए मैं अपना ट्यक्स को क्या डे जाँ एक प्रोपर्टी दूला प्रोपर्टी एक्स अलाइमेंड क्हें थलानच को मुझे अलायमेंट क्या डेना था यहाँ एक्स अंदर Chief विए valuable कि जोबी हमारा कौ उसको मुझे left inside लेना है तो इसलिए मुझे success up сторонний इस मैंने टेक्स के नागा है तो इसको देणी property प्रप्रपर्टी ऊपका है डाला को प्रberकर मारा जो बैज साइ़ करता हूं तो अभी पूरा कंड्रेंग कर频 देंग भी आता है सब्सक्राइब करें अच्छी तरीके से मुझे दिखराएं अभी क्या करना तो यह तो कम्लेट ही होगे अभी यहां पर अब जेक्ट सकते हो मार्जी अभी लगी हुए है मार्जीन अभी मुझे मिल गे तो अगकी करूंगा में तो अब क्या करूंगा मिसे मिलने के बाद आज अभी पांडली तो अ बहले होगित उसके नीचे पेरेग्राफ टेग gardenा ना है तो अब उसके अंदर मुझे जो भी टेग्स लिखने हुँ यहां से मैं डार्क किटक्रले हो जिस से ही मुझे लिपना ना जोगेस है मैं अब है इसको मैं आया को किो अभि इसको मैंने left ले लिया ऐस यह दर आरीक के ह्याठक ले लिया बिने क्या लिया एक नुक हए तो और आठेने को पेरेग्राफ अर और जैंता रहा है कि तो मैं अपने वेब पेज केंपे चले हैं मेरा आउट पूट यहां पर मेरा टेलेग्राफ टेक तो आहीं रहा है बट मुझे थोड़ा सा इसके टाइल में डिफरेंट करने की ज़रुवत रहेगी क्योंकि यह जो है ना उसकी टेंक्स अलाइमेंट सेंटर ही आ रही है तो मु उसकी जो भी लेपंट साइड में इसने अलाइमन नेकल कश्यर फोस्रूं तो कि जो भी परिग्राफ है उसको मुझस आप कि लिए मैं क्या करता हूं इस निया नों यां से मित करता हूं यहां से में थी जोड spring in- dará क्या करें उसकी जो alignment टेक्स alignment लखनी पड़ेगे नए टेक्स alignment मुझे देटेटेटेटर्स अब को अब है अभी paragraph के अंदर मुझे क्या किया अभी मैंने उसको property डेली लटेंटर्स हैट तो मेरा जो output है completely left hand side आपको देख रहाई तो यह complete मेरा यहां पे दूसरा टेक लिया गया हम इसको एक एड्रस बता गया तो उसी सब से में एड्रस लेना होगा तो हम क्या करेंगे पेरेग्राफ टेक के नीचे हम एक है जो इसके इंदर जो भी पॉन की कर लेता हूं पर लिखने ना पड़ेता है को पी कंटेंट कर लिया उसके बाद इसको सेव करके में यहां पर कर वाता हूं इसको वीजिबल करोता अपने चले जाता है तो वो जो देखर है आप मैंने कहा वैसे ही कि वह बोल्ट आ रह हुआ कि हे की जो थे की जो भी फॉंट यहां कुछ ना पाधेंगा तो अभी क्या करना पाध मैं है रही तो अब देखोय दिखना है तो मैं नुर्मल करना पड़े गारता है नौर्मल और फॉ Welcome to voiceover Okay यहां पे completely हो चुक है मेरा जो टेक्स हे वो क्या हो जगा है एक दमी normal हो चुका है उसका font wait है वो completely normal हो चुका है अभी मुझे क्या करता है अभी मुझे उसकी जो size है ना वो कम करने पड़ेगी वो size थोड़ी से ज़दा लग़े तो यहां पर में क्या करता हूँ इसकी font size देज़ेता हूँ okay font size के अंदर उसके में size देज़ेता हूँ यहां पर exactly 20px around 20px में नहीं यहां पर देजी text around टखेंगे तो यहां पर save करता हूँ और run करवाता हूँ तो अभी मेरा जो output है completely video रग रहा है मेरा text भी छोटे होगे और उसका weight भी है वह भी कम होगे अब मुझे क्या करना उसका color थोड़ा सब्सक्राइब तो किसको color देना है हमें h2 type तो उसकी css के अंदर जाना पड़ेगा न हमें तो उसके css के अंदर गए उसके बार यहां पर हमें color देना है बट कोई सा color है तो वह हमें देखना पड़ेगा simply east type का color है यहां पर पर टाइप का है बट ग्रेयर के उपर पर इसलिए में इसका color code यहां से पोपी करने की तो यहां पर उसका color code दिखा है 607D8B यहां पर यहां पर कलर नाम की प्रोपर्टी जाता हूं उसके इंदर 6078D8B वह है ना देख लेए एक बात पिर से 6078D8B अबिन यहां में कहा है जो इस पेकमने की तो अभी जह लग चुका है यहां पर आपको यात रखने है कि color आते कि किसके लिए यूज वती है आपको किसी के अंदर color देना है यह किसी भी text के अंदर color देना है तो default color का और और कलर पूर्ण है वह आपको शिक्स के अंदर देना उसकी ने शिक्स तक ही रहेगी और आगे आपको यह कोड करना ही पड़ेगा यह आपको याद रखना है कंप्लेट तो यह हमारा हो चुका यह पर अभी मुझे इसकी जो टेक्स अलाइमेंट है उचको मुझे सेट करन बेंद कर दाना पड़ेगा तो में चिंदर रहा हूं यहांपर टेक्स अलाइमेंट चोनछी रखुंगा मैं यहां ड्ले रखतोंगा यहां पर तेव कि अवह मैं Too अब नम पर मेर अब हो टॉमत ही लिदे इस एंज सब्सक्राइब है आफ मेरे बैडेखने अब हमा सब्सक्राइब आडए की अपके शोड़िा तो पॉन्टेक और फर्स्ट अमारा वी वाला जो पी परिग्राफ है उसके अंदर खोड़ा सा साइज है वो स्पेसिंग ज्यादा तो हमें ज्यादा लेने के लिए यहाँ पी करकाना पड़ेगा जो हमारा परिग्राफ टेक जिना मुझे मुझे मार्जिंग जेता हूं 13 पिक कर देता हूं 15 पिक्सल कर देता हूं और रौंड आपडेक में चाहों के पीसी साच्च करेंगे अभी बढ़िया लग रही है यहाँ पे भी यहाँ पर मैं लेत ना जाहूंगा जहां पर भी ठोटी पिक्सल की हमें जेना पड़ेगी तो हमारा एच तूटे ले उतके अंतर महां जीन हमें तो पर टिक्टे पिक्सेल या पर 40 पिक्सेल को देनी ही हुए अभी मेरा आउटपूट है वो कम्प्लिटे बढ़िया लग रहा है आप देख सकते हो अच्छी तरीकिसे मुझे है इक रहा हो और सम्भी अलाइमेंट में आ चुके है तो अब मुझे क्या करना हो यहां मुझे जो अपना है यहां तक हम अगवी तक हमारा कम्पलीट रोत पाई यहां तक अब इसके नंब मुझे क्या करना दो यह लगारी से लित के लें अब मुझे यह वाला जो हमारा मुझे से बनाने सब्सक्राइश मों बंस जो कि Hmmu टेकि मतलग कि यहां पर युजर अपना जो भी इन्पूट में वो दे सकता है। कोई भी इन्पूट हो儿 हम कोई भी दे सकते हैं फिर्म ह alone तो यहां पर हमारे पास एक input tag होगे, याद रखिएगा आपको user के पास से कोई भी value लेनी होगी अपने web layout के अंदर, तो उसको लिखने के लिए आप जो भी जगार दोगे वो होगा input tag, क्या होगा input tag, आपको याद रखने हो, यहां पर मैं ले लेता हूँ input tag, क्या ले लेता हूँ text, क्या ले लेता हूँ text, यहां से save करवाँ और यहां से, मैं run लोगा, तो अभी मेरा output है जो यहां पर देख चुका, छोटा सा यहां पर input tag आ चुका, उस पर click कर रहा हूँ, यहां पर border तो आ रही है, पर यहां पर जैसे ही मैं click कर रहा हूँ तो वो focus भी यहां पर रहा है वो type का, और उसके अंदर हम कुछ भी ले सकते हैं, बस उसका the type चे वो बहुत छोटा, तो वो हम किस हिसाब से करेंगे, उसका हमें बढ़ाना तो बढ़े नहीं, यहां पर एक एक कट्व साइज होई, बढ़ा जेता हूँ लिए आपको पता से लिए यहां यहां पर लिखता हो सकते हो, बोटम के अंदर, यहां पर हमारा आता हो तो कहीं है यहां पर उसको हम किस तरह के से करेंगे, तो उसको मैं पूल साइज पे चाहिए ना हमारी वीट, तो उसके मैं वीट्स देना, यहां पर मैं जेता हूँ उसकी XDSS के लिए, .cd, और उसके के अंदर जाता हूँ अपर हमारी के यहां पर उसकी 11 जाता है, 50 पिक्सल वीट्स देता हूँ देता हूँ उसकी 100 किरो के निकल देता हूँ, तो यहां पर मैं यहां पर देती है CISD, अभी जो देख सकते हो आप यहां से बढ़ी आसा मेरा, मैरा, अग टे, दो तो अधरude को लिखा हुआ नहीं आरा है यहां पर आपको सबस्के पर चालों करोंगे तो तुसरा नेम निकल जाएगा यहाँ तो उसी सबसे हमें पर यहां पर इसके सांग करना पेग्ल जिससे की यहां पर यहां नाम होता है प्लेशोफोर disaster जो हमें input text के अंदर देनी होगी याद रखना है placeholder वाली property है वो में CSS के अंदर नहीं देनी है क्योंकि वो CSS की property नहीं है वो input text की property है तो यह हमने दीचे उसके अंदर में लिख लेता हूँ ने याद रखना जो भी आपको hint दिखानी हो वो hint को बोलते है placeholder और placeholder का मतलब क्या होता है कि आप उसके अंदर कुछ भी लिखना चालू करो गये तो placeholder का टेक्स वाहां पर इसको बोलते है simply placeholder यहाँ पर मैं save करवाता हूं यहाँ पर मैंने placeholder ना नहीं को property day दीए अब देख सकते हो screen पे यहाँ पे run करता हूँ कि यहाँ पर जैसे में रिफ्रेश की यहाँ पर आप देख सकतो नेम मेरा लिखा हुआ चुका है ना आप देख सकते हैं ने इसके में size थोड़ी सी थोड़ी कर देता हूं तो आप completely देख सकते हो visible हो रहा ही होगा आपको बट अभी इसकी हाइट भी मुझे देनी होगी तो हाइट के लिए में यहाँ पर ले ले तो हुआ हाइट में 50 पिक्सल यहाँ पर मुझे जगह थोड़ी कम लिख लेए इसलिए अभी जो मेरा आउर्पुट है वह बढ़ी असा लग रहा है लग रहा है कि ने लग तो इसना मुझे कितना चाहिए हमारा टेक्स एक दो तीन च चार वार यह लेना पड़ेगा हमारा टेक्स तो यही वाला टेक्स में यहाँ पर कोपी कर लेता हूँ और यहाँ पर टाइम में पेस्ट कर लेंगे लिए इसलिए आप देख सकते हो मेरा जो इंपूट है को फोर टाइम आ चुका है ठेकिन नहीं बट इसके अंदर हमें पेंटी पिक्सल में यहाँ पर सेव करवाता हूँ अभी जो मेरा आउट्पूट है अब जेक्स तो अपनी स्विंच पे बढ़ियासा एकड़ाम आउट्पूट आपको देखने को मिल गया बट यहाँ ने सिंपल मार्जिन दिए इसलिए आगे से भी मार्जिन देने होगी अब जो मेरा आउट्पूट है वो कम्प्लेटली पड़िया होगी तो मुझे यहाँ पर लिख भी पा रहा हूं बट यहाँ पर आप एक देखने हो तो आउट्पूट तो आचुका है बट इसके नाम सब के सेम है तो मुझे नाम भी चैंज करने होगी तो पहले में नेम है तो यहाँ पर मुझे लिखना होगा हाँ नेमी पीपर उसके पाद मुझे क्या देना होगा उसके बाद देना होगा डेट डेट अन टाइम यहाँ लिखने हो देट अन टाइम उसके बाद में मैसेज देना होगा मुझे तो यहाँ मैसेज लिखना है मैसेज का है मैं यहाँ कि अब देख सकते हूं जैसे ही यहां पे मैंने से उकिया तो हमारा प्लेसरे चेंज जा रहा है तो वैसा ही हमारा चाहिए थाकि जब भी मैं लिखना स्टार्ट करूं तो हमारा नेम चला जाना चाहिए को भी यहां पर मैंने मिलन लग भी या तो कोई भी आम नाम दें सकते हो यह तो यह हो गया complete बट अभी इसके अंदर हमें थोड़ी सी दिक्कत है क्या दिक्कत है रिख एक पर यहां पर दिख रही है रहाओंंग मैं यहुर्ध नहीं चाहिए कि हमें इस तरह का create कर ना है हम शिफ यहां पे यहां पर ही बोरडर चाहिए जप यहां पे नहीं पड़ेगी तो हमें किया करता हुआn तो यहां पर लाइक बेर औरहा के क्या क्या लिए बोर्डर की कि में कर देता हुआ तो यहां पर बोल्डर हमारी चली चाहें नहीं चाहिए जैसा में निकल रहा है तो अभी तो यह आपको टैक्स ही लग रहा होगा जैसे हमने यहां पर लिखा वैसे अब देख सकते हैं अभी आपको यह आपको एसे कोई नहीं आ रही है कि इसके अंदर आपको नाम करें टाइपिंग करना या दूसरा कुछ टाइपिंग बड़ आप जैसे क्लिक करोंगे वैसे आपको यहां पर दीखना तो चाहिए ना इस तरह से यहां पर आप देखते ही पता सुझे आपको नाम एंटर करना ज नहीं जलाओ क्राणिक निवारे सालत तो एक में मुझे साल भाटे को में वहां अब मुझे संल नाम के लुए मतबड़ा जैसे वापन पर दिख रह ओंघ तो बौडरे और व्यां साली आपछिए गोग्थे टाया घग उसकी अनकी मंत्तिर सणलीड के इस तो मुझे अचका प्राइट करें अभी यार रहा हों दिसके अभी इस जो भी जो तो भी डारा एँज जो पर मुझे गडर लेना एक गरे कि यहां से मैं इस साब से color लेने साँ अपने F1 मम प्रो में थोड़ा सी white प्रोट पर डिम्हा डे लाउन अब और मुझे नहीं दिखा है जोका ज़ूरा शोड़ा dark करना याँ इस लिए मैं यहां से में ले लता हूं मैं शोड़ा जो ति फिर दफर सब आ data इस इस सब से चाहिए एक यहां से मैंने color directly इसीज कर दिए रहा है अभी भूम में नहीं करें, आप मोलडा वोटा हुआ हो फूब पिक्सल करने चाहिए थी यहां पर save कर रहा हूं अभी नहीं पर में बढातु हुण। कि उसीज करीण थी अबहुत है तो जय्सा हमें चाहिए तो वैसा ही अमने इंपुर्टेक्स क्रिएट किया तो बस यही हूं हमें करना था जैसा आप मैं चाहिए था विए श्क हमारे लूटा Means कर ना है का अब ऐसा ना decreto आपको टाइप देना आगा उसी सब्मीट वाला बटन आएगा आप लिखोगे दूसरा टाइप तो उसी सब्सक्राइगा ड्रेगन ड्रोक वाल आएगा जो भी आप देखो तो उसी सब्सक्राइगा आप तो इससे साब्सक्राइग यहां कर लेता हूं यहां करे लिखंगौलं आपको ड्रोक लाया करता है तो इसे सब्सक्राइब तो बॉर्टर में देते हूं नन उसके बाद मुझे यहां पर पेडिंग भी देना आपड़े का सब्सक्राइब मुझे क्या चाहिए पेडिंग उपर बोर्टम और टॉप के अंदर 15 पिक्सल चाहिए और बाकी का जो है वो बिक्स पिक्सल अराउंड इसी आप यहां पर मेरा खर्ण वै पर इसका पर मेरा संटर आप जो यहां पर मेरा प्तर आप को एरिया है वो कंप्लेटली ऐट ने आपके आज इहां तक आपको पता जनई गया हो किसी साब से किया है एक बार रिवाइस कर लेते हैं यहां पर हमारा completely complete होई चुका है आप इसके अंदर कुछ भी दे सकते हो तो आज के लेक्ट्टर में मैंने क्या है वह लिए सबसे पहले डिव क्लास लिए उसके इंदर पॉन टेक वाला लिया उसके पिर परेग्राफ टेग लिया और उसके बा बटन क्रिया तो बटन के अंदर किसी साफ से किया होगा आउट आपके पताए सब्मीट का बटन है दूसरे भी टाइप से यहां पर मेनूरी सेट बटन अमें सिप्ल सब्मेंट लेता हूं मुझे सब्मीट का ही बटन चाहिए उसके मैंने property देदी लैप साइट चाहिए तो सब्सक्राइबर तो आज का लेक्ट हुआ है तो यहां पर आपकी स्क्रेंट आपका असयामेंट या घ्या दिया तो यह बटन हो घक्राइबर को आपको फिलत करना अनुद्ध ना चाहिए हुआ तो यहां तक हम रखते हैं